हेलो फ्रेंड्स, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ paneer की रेसिपी। वो है paneer pasanda, जो खाने में बहुत ही लाजवाब लजीज लगती है। इसे आप पूरी, पराठा, नान, पुलाव, बिरयानी किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो जल्दी बनके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए mamtakirasoi में बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए पहले हमें यहाँ paneer लेना है। तो हमने यहाँ पे paneer ले लिए हैं। तो ये मार्केट से मैं फ्रेश paneer ले ली हूँ और इसको मैं अब कट कर लेती हूँ। तो एक चाकू से इसे कट कर लेना है। तो आप जितना बड़ा पीस इसका बनाना चाहते हैं उतना बड़ा पीस बना लीजिए। तो थोड़ा सा इसको हमें क्यूब में इस तरह से काट लेना है चौकोर। तो इसको मैं लंबे काट करके फिर इसको क्यूब में काट लेते हैं paneer को। तो हमने यहाँ पे इस तरह से paneer को काट करके रख लेना है। तो हमने यहाँ पे सारे paneer को काट के रख लिया है। उसके बाद इधर गैस पे हम कढ़ाई चढ़ाते हैं और कढ़ाई में हमने दो बड़े चम्मच तेल डाल दिए हैं और तेल डालने के बाद गर्म हो गई है। अब इसमें हम डाल देते हैं प्याज। तो हमने दो प्याज को मिक्सी में पीस करके प्यूरी तैयार कर लिया था, उसको मैं इसमें डाल करके और प्याज को हम दो मिनट तक भूनेंगे। तो इस तरह से हम दो मिनट तक इसको धीमी आंच पे दो मिनट इसको मैं भून लिया है। प्याज को भूनने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देते हैं हल्दी पाउडर। तो हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर को डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने आधा चम्मच धनिया पाउडर, उसके बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो आप तीखा के अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालिए, जितना आप तीखा पसंद करते हैं। उसके बाद यहाँ हमने नमक डाल दिया टेस्ट के अनुसार, जितना आपका सामग्री उस अनुसार से डालिए। उसके बाद आधा छोटी चम्मच हमने यहाँ पे सांभर मसाला डाल दिया है। और इन सब मसालों को डालने के बाद मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ और मिक्स करके हम इसको दो मिनट तक भूनेंगे इस तरह से। तो देखिए हमारी मसाला सारा प्याज के साथ इस तरह से भून करके तैयार हो गई है। अब सौंधी खुशबू आने लगी है तो मैं इसमें टमाटर का प्यूरी डाल देती हूँ। तो हमने दो टमाटर को मिक्सी में पीस के तैयार कर लिया था, उसको मैं इस तरह से डाल दी हूँ, दो पका टमाटर। उसके बाद हमने दो चम्मच यहाँ पे दही रखा था, वो दही मैं इसमें डाल दे रही हूँ। और दही डालने के बाद और टमाटर प्यूरी डालने के बाद फिर मैं इसको मिक्स कर दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं क्रीम। तो हमने अमूल का फ्रेश क्रीम लिया है, उसको मैं इसमें डाल देती हूँ। तो दो चम्मच मैं इसमें डाल देती हूँ अमूल का फ्रेश क्रीम। आपके पास अगर अमूल का फ्रेश क्रीम नहीं हो तो आप इसके जगह पर मलाई भी डाल सकते हैं, दूध की जो मलाई होती है। तो हमने यहाँ क्रीम डाल करके और इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक ये तेल न छोड़ दे। तो धीमी आंच पे हम इसको चलाते हुए भूनना है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे तब तक भूंजा है जब तक ले यहाँ पर तेल ना छोड़ रही है। तो अच्छी तरह से ये भुन गई है और यहाँ पे तेल छोड़ दी है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं आधा चम्मच चीनी। तो हमने यहाँ पे चीनी ले लिया है और आधा चम्मच यहाँ पे हमने चीनी को डाल दिया है। और चीनी डालने के बाद हम मिक्स कर दिए हैं।
अब हम यहाँ पे डाल देते हैं पानी। तो हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, तो हमने यहाँ पे लगभग आधा गिलास तक पानी डाला है। आप जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उस अनुसार से पानी डालिए। तो हमने यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखेंगे, तो हमने यहाँ पे आधा गिलास ही पानी डाले हैं। और आधा गिलास पानी डालने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे कटा हुआ paneer का टुकड़ा। तो हमने paneer को जो क्यूब में काट के रखा था उसको मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो हमने यहाँ पे paneer को डाल करके और इसको मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद इसको हम इस तरह से करेंगे, गाढ़ा चलाते हुए पकाएंगे paneer को। तो थोड़ा सा हमें दो तीन मिनट तक और इसको गाढ़ा करना है धीमी आंच पे। तो धीमी आंच हमने कर दिया है और इस तरह से चलाते हुए देखिए तो गाढ़ी हो गई है ग्रेवी। और आप अगर इससे भी ज़्यादा पतला गाढ़ा जितना पसंद करते हो उस अनुसार से ही गैस को बंद कर दीजिएगा। तो हमने गैस बंद करके और इसको सर्व कर लिए हैं। तो ये हमारी paneer pasanda बनकर तैयार हो गई है। ऊपर से हमने कुछ धनिया की पत्ती को डाल दिया है। बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।